दुनिया बनाने वाले क्या तेरे मन में समाई, काहे को दुनिया बना, पंख होते तो उड़ आते रे, जनक जनक तोरी बाजे पायलिया। रे मम्मा रे मम्मा रे सुन लो सुनाता हूँ, फिर ईचक दाना बीचक दाना दाने ऊपर दान के दिल उसे दो जो जहाँ दे दे, जान उसे दो जो दिल दे दे। जिंदगी एक सफ़र है सुहाना, यहाँ कल क्या हो किसने जाना। जागो सोने वालों सुनो मेरी कहानी, तो आओ ट्विस्ट करें ना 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 ना।
आज भी चलता है ये गाना।
तो रात अंधेरी दूर सवेरा, बर्बाद है दिल मेरा, ओ बदन पे सितारे लपेटे हुए।
ਨਮਸਤੇ, ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ। ਤੁਸੀਂ ਵੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ludhianaplus news ਤੇ ਮੈਂ ਹਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਦੀਪਤੀ ਸ਼ਰਮਾ। ਦੇਸ਼ ਦੀ ਫਿਲਮ ਇੰਡਸਟਰੀ ਤੇ ਆਪਣੇ ਗੀਤਾਂ ਰਾਹੀਂ ਲੱਖਾਂ ਕਰੋੜਾਂ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਦਿਲਾਂ ਤੇ ਰਾਜ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਇੱਕ ਐਸੇ ਗੀਤਕਾਰ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ 50 ਸਾਲ ਤੱਕ ਆਪਣੇ ਹੁਨਰ ਦਾ ਦੇਸ਼ ਵਿਦੇਸ਼ ਵਿੱਚ ਲੋਹਾ ਮਨਵਾਇਆ। ਅੱਜ ਭਾਵੇਂ ਉਹ ਸਾਡੇ ਵਿੱਚ ਮੌਜੂਦ ਨਹੀਂ ਹਨ, ਉਸ ਸ਼ਖਸੀਅਤ ਦਾ ਨਾਮ Hasrat Jaipuri, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਅੱਜ ਵੀ ਹਰ ਦੇਸ਼ ਵਾਸੀ ਅਤੇ ਵਿਦੇਸ਼ਾਂ ਵਿੱਚ ਵਸੇ ਲੋਕ ਬੜੇ ਸ਼ੌਂਕ ਯਾਦ ਕਰਦੇ ਹਨ। ਅੱਜ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਜਨਮ ਸ਼ਤਾਬਦੀ ਦੇ ਮੌਕੇ ਤੇ ਇਤਫਾਕਨ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬੇਟੇ Akhtar Hasrat Jaipuri ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ daughter-in-law Azra Akhtar ਸ਼ਹਿਰ ਵਿੱਚ ਮੌਜੂਦ ਹਨ। ਆਓ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਪੁਰਾਣੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਯਾਦਾਂ ਤਾਜ਼ੀਆਂ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਹਸਰਤ ਜੀ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਪੁਰਾਣੀ ਯਾਦਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਤਾਜ਼ੀਆਂ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਆਓ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰੀਏ। नमस्ते मैम, पहले तो आपका स्वागत है ludhianaplus news पर।
हेलो, I think I should say Sat Sri Akal to all the Ludhiana वासी।
बिल्कुल, सत श्री अकाल सर।
सत श्री अकाल टू एवरीवन।
अ, सर, पहली तो बात यह है कि आज हंड्रेड anniversary है। दूसरी बात ये कि उनके गाने जो हैं इतने मशहूर हैं कि आजकल की जो न्यू जनरेशन है उनके ज़ुबान पर ऐसे चल रहे हैं, गुनगुना रहे हैं लोग कि वो भूल ही नहीं पा रहे हैं। क्या कहना चाहेंगे? एक तो शायद आज आपका भी बर्थडे है, तो क्या कहना चाहेंगे, कुछ हमें बताइए।
ऐसा है ना कि वो कहावत है ना, ओल्ड is gold. तो जो काम डैडी ने और उस ज़माने के और शायरों ने जो काम किया है, बेहतरीन काम किया है। उन, उन गानों में मीनिंग्स थी, कुछ म-, सीखने को मिलता था। आजकल के गाने वेरी फास्ट हैं, आप थिएटर से बाहर निकलो आप भूल जाते हो कौन सा गाना था। और पहले रागों पर सुर ताल सब बराबर थे, इसलिए लोगों को याद रहता है।
As an daughter-in-law ਜਬ ਬਾਤ ਆਤੀ ਹੈ ਸਹੁਰੇ ਦੀ, ਪੰਜਾਬੀ 'ਚ ਕਹਿੰਦੇ ਆਪਾਂ ਸਹੁਰੇ ਦੀ ਜਦੋਂ ਗੱਲ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਤਾਂ ਅ, ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਨੂੰਹਾਂ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਕਿ ਸ਼ਾਇਦ ਉਹ ਧਿਆਨ ਨਹੀਂ ਰੱਖ ਪਾਉਂਦੇ ਜਾਂ ਫਿਰ ਉਹ ਭੁੱਲ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਅ, ਸਹੁਰਾ ਸੀ ਕੌਣ। ਪਰ ਤੁਹਾਡੇ ਜਿਹੜੇ ਸਹੁਰਾ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਕਾਫੀ ਮਸ਼ਹੂਰ ਨੇ, ਤੁਹਾਡੇ ਦਿਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਾਜ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਹਰ ਇੱਕ ਸ਼ਖਸ ਦੇ ਦਿਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਾਜ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਸੋਚਦੇ ਹੋ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ? ਤੁਹਾਡੇ ਇੱਕ ਫਾਦਰ ਦੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਹੀ ਨੇ ਉਹ, ਕੀ ਸੋਚਦੇ ਹੋ?
नहीं, फादर के तरीके नहीं, मैंने उनको शुरू से फादर ही समझा और इसीलिए शायद वो शिद्दत मेरे में भी थी और उनमें भी थी ही, मतलब दोनों हाथ से ताली बजती है। अक्सर कहते हैं ना कि ससुराल ससुराल, बट मेरे को माशाल्लाह से बत्तीस साल हो गया, दस साल मैंने डैडी के साथ गुजारे, बट मैंने एक दिन भी मुझे ऐसा नहीं लगा कि मैं अपने घर के बाहर हूँ। मतलब किसी चीज़ की मुझे कोई पाबंदी नहीं लगाई उन्होंने। एंड सबसे बड़ी बात कि शौकीन मैं, मतलब उस टाइम पे नहीं समझ में आता था क्या है, क्योंकि मैं भी बस इक्कीस साल की थी जब मेरी शादी इनके साथ हुई। लेकिन धीरे धीरे समझ में आया कि अरे मुझे तो वही गाने पसंद है जो डैडी के ही लिखे हुए हैं। तो that was the, मेरे को लगता है कनेक्शन था वो एक तमाम ज़माने का। और डैडी तो शायद आए तो हम लोग के सब खून की एक एक रग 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 में बसे हुए हैं। हालांकि उनको जाके आज it's almost like twenty three years हो जाएंगे अभी सेवनटीन सितंबर को, लेकिन मुझे तो एक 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 पल याद है पूरे दस साल का, प्लस जो उनका लास्ट टाइम भी आया वो सारा मुझे आंखों में ऐसा ऐसा लग रहा है कि बह रहा है। एंड मैं उनके साथ टिल the last time, उनका जो देहांत भी हुआ आईसीयू में भी, हालांकि मम्मी भी थी, मेरे दोनों मैंने हस्बैंड, मेरे देवर सब थे, लेकिन डॉक्टर्स ने सिर्फ मुझे अलाउ करके रखा हुआ था।
इतना ज़्यादा प्यार था।
तो हाँ, उनको उन सबको लगता था कि she is ऐसी the one like you know, हर जगह डैडी गिर गए तो मैं भागू लेके, डैडी को ये हुआ तो मैं भागू लेके। तो मैंने डैडी को कभी ऐसा नहीं समझा कि is my ससुर जी। तो वो प्यार तो you know ना, बेटी होने के हिसाब से तो मेरे लिए तो he was बहुत।
काफ़ी खास था। जैसे आप अ, कई वुमेन्स के बीच में बैठते होंगे, कहीं जगह जाते होंगे, विजिट करते होंगे, तो जो बाकी वुमेन्स होती हैं उनका क्या कहना होता है?
जलते हैं और क्या हुआ, मतलब ऑब्वियसली मैं देखो भाई, मैं तो एक मिडिल क्लास फैमिली से थी, हमारे लिए हम बहुत दौलतमंद भी नहीं थे, बट ये है कि हाँ एजुकेशन हमारी सबसे बड़ी दौलत थी। तो और हमारे हस्बैंड को मेनली जिससे शादी करनी थी कि वो she was she must be educated, obviously not very good looking, but ठीक है ओके। एंड ये था कि हाँ घर को समझे। मेरे ससुर का हमेशा कहना था कि लड़की से शादी नहीं होती, फैमिली से शादी होती है। एंड uh, किस्मत से my father also was a very big fan of daddy. And उस टाइम पे even Shakeel Badayuni ji, my father was because Naushad, Shakeel Badayuni, all that song.
तो and my mummy is I think दस ख़ानदानों में इतनी खूबसूरत औरत नहीं होगी। तो you know my father in law very fond of खूबसूरती ऑल्सो। तो you know it was एकदम फटक से uh, मामला जम गया and whatever it was. And फिर मैं थोड़ा सा पढ़ रही थी तो मेरी पढ़ाई के लिए मेरी सास रुकी एंड बीस दिन के बाद एग्ज़ाम के मेरी शादी हो गई। एंड अल्लाह का शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह इन फ़र्स्ट ईयर एक साल चार दिन के बाद I got a बेटा ऑल्सो जो आदिल नाम है जिसका और uh, मेरे ससुर का वो बहुत ही डार्लिंग। और नसीब से ये सौवें साल में I got a grandson तो यानी हसरत जी का पर पोता भी आ गया। तो ये एक तरह से अल्लाह ने गिफ्ट दिया है कि सौवें साल में डैडी को क्या गिफ्ट दे सकता है इंसान कोई? तो he got a grandson पर पोता जिसका नाम रैयान है। He is just about a month he will become a month now in sixty कल।
सर आप बताइए कि ऐसे कौन से सॉन्ग्स थे जो आज भी लोग सुनना पसंद करते हैं, रिकम्पोज हो जाते हैं, अलग अलग रिमिक्स बन के आ जाते हैं सॉन्ग्स के, पर लोग जो है जो ओरिजिनल है वो तो ओरिजिनल ही है। हसरत जी एक ओरिजिनल गीतकार थे, जो उनके गाने थे वो एक ओरिजिनल थे। क्या कहना चाहेंगे उनको गाने को लेकर, क्योंकि आप भी गाते होंगे, घर पर गुनगुनाते होंगे।
डैडी ने ऐसे तो बहुत सारे गाने लिखे हैं, बहुत सारे, लेकिन कुछ ऐसे गाने जो हमेशा याद रहेंगे। उनका सबसे पहला गाना जो बरसात में था, जिया बेकरार है, ये उनका स्टार्टिंग पॉइंट था। वो पिक्चर में उन्होंने सात आठ गाने लिखे, सारे गाने चले। उस पिक्चर ने उनकी तकदीर बदल दी, रातों रात मशहूर हो गए वो। आगे भी बहुत सारे गाने लिखे हैं, मैं पिन पॉइंट नहीं कर सकता हूँ कि कौन से ऐसे गाने जो मुझे बहुत दिल के करीब में है। मुझे तो हर गाना पसंद है, मगर आप अगर मूड बताएंगे कि भाई ये मूड में क्या लिख सकते थे वो, तो I think so my wife will explain it better.
Ma'am के पास भी आते हैं, मैम से भी गाने सुनते हैं, पर एक उनका गाना था कि यारा तेरी यारी को, ऐसे करके एक उन, उनका गाना था यार यारी को लेकर, कि यारी को लेके भी वो फोंड ऑफ थे, वो कहते थे कि अगर काफ़ी गाने उन्होंने निकाले थे यारी को लेके भी, उन पे आप क्या कहना चाहेंगे?
डैडी डैडी तो घर में भी दोस्त ही थे तो यारी के लिए क्या कहना he was very friendly with me. मैं तो समझो बाहर क्यों, चलो बच्चों से लड़कों से मजाक हुआ, यहाँ तक कि मेरे से इतना इतना मजाक कर लेते या इतना वो जोक सुना देते कि my mother in law कभी कहती थी आपको वो कुछ है कि नहीं भाई तुम्हारी बहू है, तो बोले बहू है तो क्या हुआ, मैंने he was so friendly, उनका नेचर ही वैसा था, उनको सबको पसंद आ गया। वो मतलब डैडी होंगे तो कभी ऐसे घर में नहीं आएगा कि खामोशी है या कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ चलता रहता। कुछ नहीं तो मेरे पास, मैं किचन में होती थी, अच्छा मुझे भी ज़रा सा खैर I am not a trained singer, लेकिन आदत थी थोड़ा गुनगुनाने की या कुछ भी ऐसा है ना। एंड क्योंकि मैं डैडी के गाने का काफ़ी मुझे हद तक एक तरह से बाय
आपका फेवरेट सॉन्ग कौन सा था?
कैसे आप बोल सकते हो, आपका एक मूड रहता है कभी भी हमेशा? आयु ऑलवेज
इस बार अभी जो मूड है उसके हिसाब से कौन सा गाना गाना?
तो अभी इस वक्त मेरा ऐसा अच्छा मूड है तो मुझे ऐसा लगता है कि डैडी का मैं वो गाना गाऊं कि बहुत सारे गाने दिमाग में आता भी नहीं है, लेकिन मैं आपको अपने मूड के बारे में बताती कभी कभी इंसान डिप्रेस हो जाता है या कभी ऐसा लगता है अरे यार ये काम हुआ नहीं, तो फिर जैसे, या कभी ऊपर वाले से ही नाराज़ हो जाए तो अपन बोलेंगे ना, दुनिया बन बनाने वाले क्या तेरे मन में समाई, काहे को दुनिया बना। चाहे वो इश्क में आदमी टूटा हो, चाहे वो अपने बहन भाई से टूटा हो, तो ये गाना is very apt, very very apt.
हर कहीं जचता है।
अब जैसे आप पार्टी सॉन्ग में जाओ तो बदन पे सितारे भी, अब जैसे कल ही मैं इत्तेफाक से वो ऐसी मैक्सी पहने थी जिस पे सितारे, तो one person couldn't stop from singing, बदन पे सितारे लपेटे हुए। एक एकदम ही चरम सीमा सीमा पे चले जाओ आप कि एकदम ही दुखी हो, पूरी फैमिली ने आपको तंग करके रखा है, तो ऐसा लगता है कहाँ चले जाएं छोड़ के, तो रात अंधेरी दूर सवेरा बर्बाद है दिल मेरा ओ। फिर you know there are so अब जैसे अगर आप डैडी को जैसे बोलते हैं रोमांटिक शायर, रोमांटिक शायर, मैं नहीं मानती खाली romantic. Daddy has touched every field. अब जैसे आप समझो भूत बंगला गाने लो, you know भूत बंगले का गाना डैडी का, सारे गाने डैडी मोस्टली उसी में थे गाने के। एक, एक वो था आओ ट्विस्ट करें ना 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 ना,
आज भी चलता है ये गाना तो।
आज भी चलता एग्जैक्टली ये। और फिर मैं अक्सर ये गाने बहुत गाती हूँ घर में जब ये लोग को सोने से उठ, जागो सोने वालों सुनो मेरी कहानी। फ़लसफ़े पे आ जाओ तो हर इंसान जब फ़लसफ़े की बात करता है थोड़ा सा ज़रा फिलोसफिकल है, थोड़ा सीरियस हो जाता है। बट my father, ज़िंदगी एक सफ़र है सुहाना, यहाँ कल क्या हो किसने जाना। रोमांटिक में भी फ़लसफ़ा है कि दिल उसे दो जो जान दे दे, जान उसे दो जो दिल दे दे। ये भी फ़लसफ़ा है क्योंकि जो हंस के चलोगे तो काम बढ़ेगा, जो रुक के रहो तो काम नहीं बनेगा। You know, समझाना बच्चों को भी अगर समझाना है तो डैडी गाना बचपन से मेरी माँ मेरे लिए गाती आई है। रे मम्मा रे मम्मा रे सुन लो सुनाता हूँ, फिर ईचक दाना बीचक दाना दाने ऊपर दान। You can't call him just a romantic शायर, it is एक तरह से ऑलराउंडर।
ऑलराउंडर।
वी शांताराम की पिक्चर या जो भी आप देख लो, या सवेरा वो पिक्चर क्या सहरा, उसमें देख लो, पंख होते तो उड़ आते रे, जनक जनक तोरी बाजे पायलिया।
मतलब अगर तो चर्चा पे बैठे तो काफ़ी गाने निकल के आएंगे।
नहीं, you are talking about mood. You see, आप हमेशा हंसते हुए मूड में नहीं रहते हो। कभी आप हंस रहे हो और अगर दिमाग ख़राब भी है तो कितना भी हंसाएं लोग नहीं, लेकिन डैडी का मूड पे I always feel, मेरे को कोई एक गाना आप नहीं बोल सकते हो कि I like this.
हर एक Mood पर जो है एक ना एक गाना जो है बनता ही है।
अभी मैं, अभी मैं एक शादी में गई थी हमारे वहाँ, तो बहुत ही लाउजी लाउजी लोग गाना गा रहे थे, तो मैंने फिर I am quite okay मैं उठी बिंदास, मैंने मेडली गा दिया उसमें, आजकल तेरे मेरे प्यार, वो पूरा ग्रुप उठ के नाचने लगा। अभी क्या है you know हालांकि उसमें मैंने एक वो भी गया ईना मीना डिका because was just rhyming with आजकल तेरे में, तो मैंने वो भी गा दिया। ऐसा नहीं है कि और भी शायर हैं।
आजकल भी लाइक पुराने गानों पर जो है लोग नाचते हैं, कदम उठते हैं उनके।
हाँ। एग्जैक्टली एग्जैक्टली ऐसा कोई गाना नहीं है जो अच्छा मैं अभी अभी मेरे हस्बैंड से मेरी वो हो रही थी बहस, सही नहीं नहीं मैं तो म्यूज़िक को दूंगा, म्यूज़िक की वजह से गाने को याद रखते हैं। मैंने कहा नहीं, आप म्यूज़िक थोड़ी याद कराते हो, नहीं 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 ऐसे नहीं करते, लेकिन आप ये गाना याद कर सकते हो, ज़िंदगी एक सफ़र है सुहाना। तो मैंने कहा I think words are more important, you can say they go hand in hand, but कहीं ना कहीं वर्ड्स are important. मैंने कहा देखो डैडी ने भी ट्यून पे गाने लिखे हैं तो they were dummy words, you understand, तो डमी वर्ड्स थोड़ी याद करते हैं, एक दो तीन चार पाँच छः ऐसे नहीं याद करते हैं लोग, गाना याद करते हैं, तो they are words. तो इनसे यही बहस हो रही थी। तो
और सर अगर बात करें कि कितने गाने लिखे हैं सर ने, काफ़ी अनुमान लगाए जा रहे हैं, कोई कुछ कह रहा है, कोई कुछ कह रहा है, पर आपको क्या लगता है कितने गाने हैं आपको, क्योंकि ओरिजिनल पता है, अ, कितने गाने जो है लिखे हुए हैं हसरत जी की तरफ से?
मैंने अभी रिसेंटली थोड़ी जानकारी ली है तो मेरे रिकॉर्ड्स के हिसाब से करीब 1200 प्लस के गाने लिखे हुए हैं रिकॉर्डेड, और अनरिकॉर्डेड तो मुझे भी अंदाज़ा नहीं है, लेकिन 2000 तक आराम से होंगे।
मतलब काफ़ी गाने हैं, क्योंकि आजकल तो जो देख रहे हैं हम सिंगर्स जो उनकी शब्दावली हो रही है काफ़ी कह सकते हैं हम उस तरह की नहीं है, मीनिंग ही नहीं समझ आ रही आजकल के गानों के। पिछले जो गाने होते थे, हसरत जी के गाने होते थे, एक एक शब्द का जो मीनिंग समझ में आता था। तो क्या देखते हैं आजकल की जनरेशन के जो सॉन्ग्स हैं और जो हमारे आपके टाइम के होते थे, उसको कैसे सोचते हैं?
नहीं, पुराने ज़माने में सिंगर लता जी, रफ़ी साहब, मुकेश साहब, ये सब है ना साथ में बैठा करते थे और पूरी स्टोरी सुनाई जाती थी कि इस गाने में क्या ऐड करना है, इस गाने में क्या नहीं ऐड करना है, इस गाना ख़त्म होगा तो क्या सीन होगा, वो सब देख के है ना गाने पे बैठा जाता था और एक एक महीना लगता था उस गाने को पूरा कंप्लीट करने को। आज का ज़माना डिफरेंट है, आजकल प्रोड्यूसर आते हैं, आप गाना लिख दो, रोमांटिक लिख दो, हम देख लेंगे क्या करना है उसके अंदर, ऐसा नहीं लिखा जाता।
आज का आज का ज़माना बिकम वेरी हॉरिबल, माने पाँच पाँच छः छः म्यूज़िक डायरेक्टर हैं एक फिल्म में।
एक पिक्चर में
हाँ, मतलब कोई कोई मतलब नहीं है, एक जैसा वो ब्लड बैंक नहीं हो जाता है, हर तरह का खून अवेलेबल है वहाँ पर, वो उस तरह का हो गया यहाँ पे गाने का, मतलब वो वो कनेक्शन ही नहीं रहा। तो जब कनेक्शन नहीं रहा तो वो शिद्दत आएगी नहीं, चाहे वो शंकर जयकिशन हसरत शैलेंद्र हो, तो वो शिद्दत जो आती है, चाहे वो लक्ष्मी जी हो, लक्ष्मीकांत प्यारेलाल हो, उनके साथ आनंद बख्शी का जो मेल है वो, तो जो वो उन कनेक्शन बनता था वो आज के तो कहीं भी नहीं है, नो वन एट ऑल।
बिल्कुल।
अभी आपकी बात करें, ludhiana आपने विजिट किया है, कैसा लग रहा है माहौल, ludhiana का माहौल कैसा लग रहा है? आप बॉम्बे से आए हैं, कैसा माहौल लग रहा है कि अच्छा लग रहा है, लोगों से बातचीत कर रहे हैं, अलग अलग इवेंट्स में जा रहे हैं, कैसा लग रहा है आपको?
नहीं, मैं शुक्रगुजार हूँ ludhiana का कि उसने हमें इतने प्यार से बुलाया है। हमेशा याद रखेंगे और हमेशा आगे भी आते रहेंगे। मुझे ludhiana पसंद आया है, specially the climate, it is very nice climate. Bombay क्या है, कोस्टल रीजन है तो वेरी हॉट इट इज़, तो मुझे तो बहुत आराम मिला है ludhiana में।
आपका क्या कहना चाहेंगे मैं?
अद, अम, जो लोग हैं यहाँ पे दिलों में मोहब्बत है और वो सच्ची मोहब्बत जैसी लग रही है कि हाँ किसी ने हमको प्यार से अपनाया है। एंड सबसे बड़ी बात ये दु- ludhiana के लिए मुझे ये रहेगी, हालांकि मैं बहुत कुछ जानती हूँ पंजाब में, मैं ऐसी स्टूडेंट रही हूँ, geography was my favourite subject, मैं यहाँ के बारे में काफ़ी कुछ जानती हूँ कि कल भी वो लोग हैरान थे जब मैं कुछ बोल रही थी। तो Ludhiana will be remembered more कि डैडी की centenary started from this very place and I am very proud of that कि मैं कभी आई नहीं हूँ पंजाब, तो उसकी वजह से एंड किस्मत की बात, हालांकि हम लोग, मेरे हस्बैंड और उनके भाई भी हैं, उनकी वाइफ भी है, बट ये थिंग आई थिंक ये डैडी की ब्लेसिंग्स है कि मैं उन ब्लेसिंग के साथ मैं इधर आई और डैडी के प्रोग्राम के लिए मैं शामिल हुई। मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ रब का और आप सबका।
जाते जाते लोगों को कह, कहना चाहेंगे, कैसे मोटिवेट करना चाहेंगे, आज का जो यूथ है उसको कैसे मोटिवेट मोटिवेट करना चाहेंगे?
मैं तो कहूँगा यूथ को है ना, अगर अपनी ज़िंदगी में कुछ पाना है तो पुराने ज़माने में चले जाए, पुराने गाने सुने और अपनी ज़िंदगी बनाए। आज के गाने आपको कहीं नहीं लेके जाने वाले और कभी याद नहीं रहेंगे। बस मेरी यही दुआ है।
मेरा मोटिवेशन करने का ये है कि पुराने और न- नए को मिल के काम, नए अगर पुराने होते तो there was was no YouTube, there was no Google, right? तो वो आज के ज़माने का है गूगल और यूट्यूब, जिसके हमको शुक्रगुजार होना चाहिए कि हम पुराने गानों को इतने ईजीली पा सकते हैं, देख सकते हैं, समझ सकते हैं, उसकी सारी वैल्यू मालूम पड़ जाती है, जानकारी। तो पुराना ज़माना एंड नया ज़माना, they go hand in hand, try to take the best of the both.
ਤੇ ਇਹ ਸੀਗੀ ਤੁਹਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਸਪੈਸ਼ਲ ਇੰਟਰਵਿਊ Hasrat Jaipuri, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦਾ ਨਾਮ ਇੰਨਾ ਸੀਗਾ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਜਿਹੜੇ ਅੱਜ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕੀ ਗਾਣੇ ਸੁਣਦੇ ਨੇ। ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬੇਟਾ ਜੀ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕੀਤੀ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ daughter-in-law ਨਾਲ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲਬਾਤ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਕਿੱਦਾਂ ਦੀ ਲੱਗੀ ਸਪੈਸ਼ਲ ਇੰਟਰਵਿਊ ਜਿਹੜਾ ਜ਼ਰੂਰ ਸਾਨੂੰ ਕਮੈਂਟ ਬਾਕਸ ਵਿੱਚ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਕੇ ਦੱਸਣਾ। ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ Hasrat Jaipuri ਜੀ ਦੇ ਬਾਰੇ? ਅੱਜ ਉਹਨਾਂ ਦਾ 100th ਜਿਹੜਾ ਆ ਬਰਥ anniversary ਆ, ਉੱਤੇ ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੋਗੇ? ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵਿਸ਼ਿਜ਼ ਲਿਖ ਕੇ ਭੇਜੋ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬੇਟਾ ਜੀ ਨੂੰ ਵਿਸ਼ਿਜ਼ ਲਿਖ ਕੇ ਭੇਜੋ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬੇਟੇ ਦੀ ਵੀ ਜਿਹੜੀ ਅੱਜ ਬਰਥਡੇ ਹੈ। ਇੱਦਾਂ ਹੋਰ ਨਵੀਂ ਅਪਡੇਟ ਵਾਸਤੇ ਜੁੜੇ ਰਹੋ ludhianaplus news ਦੇ ਨਾਲ। ਮੈਂ ਹਾਂ ਦੀਪਤੀ ਸ਼ਰਮਾ, ਕੈਮਰਾਮੈਨ ਰੋਹਿਤ ਦੇ ਨਾਲ।